नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आज की बड़ी खबरें और मुख्य समाचार आप तक पहुंचाएंगे इस वीडियो में, जहां पर दोस्तों जानेंगे बृजभूषण की मुश्किलें बढ़ती हुई देखी जा सकती हैं। कोर्ट का डंडा चला है बृजभूषण के मामले में, जल्द ही यहां पे फैसला आने वाला है। बृजभूषण का जेल जाना लगभग तय है। वहीं दूसरी दोस्तों बिग ब्रेकिंग अपडेट में आगे जानेंगे विस्तार से, सीएम बनते ही पहला चुनाव हारे हैं बीजेपी के मुख्यमंत्री। वहीं दोस्तों खबर में आगे बताएंगे, पीएम पद के लिए राहुल गांधी हैं जनता की पहली पसंद, हो गया है खुलासा। राहुल की दूसरी bharat_jodo_yatra जल्द होने वाली है शुरू, बीजेपी वाले भी हैरान हैं। वहीं दोस्तों मोदी सरकार के राज में देश पर बढ़ा है बेतहाशा कर्ज, सत्तर सालों का रिकॉर्ड तोड़ा congress हमलावर है। और यहीं पर दोस्तों इसी प्रकार की बड़ी खबरें आप तक पहुंचे, इसके लिए आप वीडियो में लगातार बने रहिए हमारे साथ। अगर आप भी मानते हैं दोस्तों कि राहुल_गाँधी की bharat_jodo_yatra एक सार्थक कदम होगा तो लाइक कीजिए वीडियो को और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए बी सपोर्ट राहुल_गाँधी। पहली बड़ी खबर बताते चलें, बड़ी खबर दोस्तों, बृजभूषण पे होने वाली है बड़ी कार्रवाई, चलेगा कोर्ट का डंडा, अब आने वाला है फैसला। बिग ब्रेकिंग न्यूज दोस्तों, महिला पहलवानों के यौन शोषण मामले को लेकर अपडेट आ रही है। अदालत आरोपी बृजभूषण के खिलाफ नए सिरे से सुनेगी दलीलें, 4 जनवरी से होने वाली है मैराथन सुनवाई। अदालत ने 6 महिला पहलवानों द्वारा बृजभूषण के खिलाफ दायर यौन उत्पीड़न मामले में आरोप तय करने के मुद्दे पर 4 जनवरी से नए सिरे से सुनवाई करने का फैसला किया है। राउज एवेन्यू कोर्ट के अतिरिक्त मुख्य मजिस्ट्रेट हरजीत सिंह जसपाल की अदालत में यह मामला स्थानांतरित किया गया है। अदालत ने कहा कि आरोप तय करने पर दलीलें पूर्ववर्ती न्यायाधीश ने सुनी थी, इसलिए अब यहाँ पे इन पूरे मामले को नए सिरे से सुनने की जरूरत है। यहाँ पे दोस्तों बृजभूषण के खिलाफ 3 तरह के सबूत हैं जो आरोप तय करने के लिए काफ़ी हैं। दिल्ली पुलिस पहले ही चार्जशीट दायर कर चुकी है, जल्द ही इस मामले में फैसला आने वाला है। और वहीं दोस्तों दूसरी तरफ आप सभी को बताते चलें, पहलवान साक्षी मलिक ने लिया है संन्यास और दोस्तों बृजभूषण के करीबी को डब्ल्यूएफआई प्रमुख बनाने के विरोध में साक्षी मलिक का ये बड़ा फैसला। वहीं दोस्तों साक्षी मलिक ने यहाँ पे संन्यास का ऐलान किया है क्योंकि बृजभूषण के करीबी को कुश्ती संघ का यहाँ पे उपाध्यक्ष बनाया गया है। संजय सिंह जो उपाध्यक्ष चुने गए हैं और ये खबर जैसे ही सामने निकल के आई है पहलवानों में आक्रोश सा आ गया है। साक्षी मलिक ने तो तत्काल यहाँ पे संन्यास का ही ऐलान कर दिया। अब सोशल मीडिया यूजर्स इस पूरे मामले को लेकर भड़क उठे हैं और बीजेपी को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। अभी हाल ही में जगदीप धनखड़ की मिमिक्री विवाद काफी गहराया था।
यहाँ पे उपराष्ट्रपति ने अपनी जाति को लेकर भी यहाँ पे बात कही थी। अब सोशल मीडिया यूजर्स काफ़ी नाराज दिख रहे हैं और सवाल पूछ रहे हैं उपराष्ट्रपति धनखड़ जी बीजेपी सांसद बृजभूषण के खिलाफ। ये बेटियां यानी कि महिला पहलवान कई दिनों तक जंतर मंतर पर बैठी थीं, तब आप चुप थे। इन पहलवान बेटियों को जंतर मंतर पर घसीटा गया था, तब भी आप चुप थे। ये बेटियां सड़क पर संघर्ष करती रहीं लेकिन इंसाफ नहीं मिला, तब भी आप चुप थे। अब साक्षी मलिक जैसी ओलंपियन ने यहाँ पे दोस्तों संन्यास का ऐलान किया है, अब भी क्या ये चुप रहेंगे? सोशल मीडिया यूजर्स उपराष्ट्रपति धनखड़ से सवाल पूछ रहे हैं। ये अपडेट निकल के आई। वहीं दोस्तों दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन से संबंधित अपडेट आ रही है। हाल ही में 19 दिसंबर को इंडिया गठबंधन की बैठक संपन्न हुई। इंडिया गठबंधन का प्रधानमंत्री पद का चेहरा किसे बनाना चाहिए? सर्वे में इस सवाल पे सबसे ज्यादा दोस्तों राहुल गांधी को लेकर प्रतिक्रिया निकल के आई है। सर्वे ने सबके होश उड़ा दिए। प्रस्ताव भले ही पारित किया गया हो मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम का, लेकिन लोकप्रियता राहुल गांधी की ज्यादा है। सर्वे में चौंकाने वाले नतीजे, सत्ताईस फीसदी लोगों ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी का नाम लिया है। वहीं सर्वे में चौदह फीसदी लोगों ने कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे को चेहरा बनना चाहिए। बारह फीसदी लोगों ने दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को यहाँ पे पीएम पद के लिए उपयुक्त चेहरा माना है। दस फीसदी लोगों ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम लिया है। दोस्तों इसी सवाल पर आठ फीसदी लोगों ने पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी का नाम लिया दोस्तों, और पाँच फीसदी लोगों ने एनसीपी प्रमुख शरद पवार का नाम लिया है। वहीं दोस्तों बात करें सौ में चौबीस फीसदी लोग बचे, चौबीस फीसदी लोगों ने कहा पता नहीं, और इसमें उन्होंने जवाब दिया। दोस्तों आप भी अपनी राय जरूर बताइए किसे होना चाहिए विपक्षी गठबंधन इंडिया की ओर से प्रधानमंत्री पद का चेहरा, जरूर बताइए दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। इसी के साथ एक और बिग Breaking News सामने निकल के आ रही है। सीएम बनते ही पहला चुनाव हार गए बीजेपी के मुख्यमंत्री। जी हां दोस्तों, इस समय की बिग Breaking News, भारतीय कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष के चुनाव में एमपी सीएम हार गए हैं। इन्होंने भी प्रतिभाग किया था। आप सभी को जानकारी के लिए बताते चलें, बृजभूषण के करीबी संजय सिंह ये चुनाव जीते हैं। आपको बता दें कि मोहन यादव जो वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने मुख्यमंत्री बनने से पहले ही भारतीय कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष का चुनाव लड़ने का फैसला किया था। जब इन्होंने इसके लिए पर्चा भरा था तब वो सीएम नहीं बने थे, और जब तक उन्होंने शपथ ली तब तक पर्चा वापस लेने की तारीख ही निकल गई थी। अब दोस्तों अपडेट इस पर निकल के आई है कि भारतीय कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष के चुनाव में एमपी सीएम को महज पांच वोट ही मिले, उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। फिलहाल दोस्तों इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यहाँ पे ये अपडेट सामने निकल के आई है किस प्रकार से सीएम बनते ही पहला चुनाव हार गए हैं मोहन यादव। इसी के साथ एक और खबर की तरफ चलते हैं।
बड़ा दोस्तों आर्थिक यहाँ पे अलर्ट मिला है मोदी सरकार को आईएमएफ की तरफ से, राष्ट्रीय मुद्रा कोष की तरफ से यहाँ पे दोस्तों ये अलर्ट दिया गया है, चेतावनी जारी की गई है, क्योंकि भारत पे पिछले 10 सालों में 5 गुना, जो कि 2014 में चौवन लाख करोड़ का कर्ज था और 2023 में ये कर्ज 205 लाख करोड़ पर पहुंच गया। स्पष्ट है बीजेपी राज में देश पर कर्ज बढ़ा है, वो भी दोस्तों 4 गुना हो गया है, 205 लाख करोड़ यहाँ पे। और आईएमएफ ने भारतीय सरकार को भी चेताया है, चेतावनी जारी की है कि उसे कुछ यहाँ पे सुधारात्मक कदम उठाने की जरूरत है। सोशल मीडिया यूजर्स कह रहे हैं कि इसमें एक ऐसी सरकार की जरूरत है जिन्हें अर्थव्यवस्था की अच्छी जानकारी हो। सोशल मीडिया यूजर्स कह रहे हैं कि राहुल गांधी ने सही कहा था कि फ़ायदा सिर्फ मोदी मित्रों का हो रहा है, मित्र मंडली का फ़ायदा हो रहा है, आम जनता का इससे कोई फ़ायदा नहीं है। कर्ज भी मित्र मंडली का माफ़ किया जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों आम जनता भी मांग करने लगी है कि अब समय आ गया है राहुल गांधी जैसा कोई नेता आए जो अब देश को बचाए। स्पष्ट है दोस्तों 24 में आम जनता भी बदलाव की लहर चाहती है। यहाँ पे दोस्तों राहुल गांधी के समर्थन पे सोशल मीडिया यूजर्स ने यहाँ पे मोदी सरकार को घेरा है इस पूरे मामले को लेकर। वहीं दोस्तों एक बिग Breaking News निकल के आ रही है। सीडब्ल्यूसी बैठक में लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर चर्चा हुई है। राहुल गांधी से bharat_jodo_yatra फिर शुरू करने का आग्रह किया है मल्लिकार्जुन खड़गे ने। congress पार्टी में निर्णय लेने वाली सर्वोच्च संस्था congress कार्य समिति की राजधानी दिल्ली में पार्टी मुख्यालय में बैठक संपन्न हुई दोस्तों, जिसकी अध्यक्षता पार्टी प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे ने की। बैठक में सोनिया, राहुल, प्रियंका, केसी वेणुगोपाल, अधीर रंजन चौधरी, सलमान खुर्शीद आदि सभी सदस्य शामिल हुए। वहीं दोस्तों बैठक में देश के वर्तमान हालात और पार्टी की लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर चर्चा हुई। बैठक में राहुल गांधी से पूरब से पश्चिम एक और bharat_jodo_yatra शुरू करने की मांग भी उठी है। खड़गे ने कहा कि पिछले कई महीनों से कई नेता और कार्यकर्ता एक स्वर में एक मांग मुझसे कर रहे हैं कि राहुल जी से पूर्व से पश्चिम bharat_jodo_yatra करने का आग्रह करें। उन्होंने कहा कि मैं कार्य समिति में राहुल जी के समक्ष यह बात रखता हूं और निर्णय आप सभी पर छोड़ता हूं। स्पष्ट हो गया है दोस्तों, bharat_jodo_yatra पार्ट 2 जल्द ही राहुल गांधी शुरू कर सकते हैं। खड़गे ने यहां पे कार्य समिति की बैठक में ये बात भी रखी है। ये दोस्तों आज की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो आप तक पहुंचाए हैं। वीडियो पसंद आया हो आपको तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ भी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।